नमस्कार दोस्तों, Janiye Kaise में आपका स्वागत है। हम रोज़ाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। आइए जानते हैं कि ऐसा क्या है जो हमको इतना नुकसान भी पहुंचाता है और हमको पता भी नहीं चलता। ऐसा क्या है हमारी जीवन शैली में जो हमको काफ़ी परेशान कर देता है। नहाने की आदत। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो उठते ही नहाने चल जाते हैं, जबकि ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। हम यह नहीं कह रहे कि नहाने की आदत अच्छी नहीं होती, बल्कि रोज़ नहाना सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। लेकिन सुबह उठते ही तुरंत नहाने की आदत हमारे शरीर को कमज़ोर कर देती है, क्योंकि सुबह उठने के तुरंत बाद हमारे शरीर का टेम्परेचर नॉर्मल नहीं होता। हम सुबह उठकर तुरंत नहाते हैं तो शरीर का टेम्परेचर बिगड़ सकता है, हमें सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी समस्या हो सकती है। चाय कॉफ़ी। बहुत से लोग सुबह उठने के बाद चाय पीना पसंद करते हैं, लेकिन यह बिल्कुल ही गलत आदत है। कभी भी खाली पेट चाय भी नहीं पीनी चाहिए। इससे हमें भूख लगना बंद हो सकती है, पाचन तंत्र पूरी तरह से प्रभावित होता है। इसलिए खाली पेट चाय पीने से पहले कुछ खाना बहुत ज़रूरी होता है। पानी पीना। कभी भी बिना मुंह साफ किए खाली पेट पानी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि रात में आपके मुंह में बैक्टीरिया पनप जाते हैं और बिना मुंह साफ किए पानी पीने से पेट में चले जाते हैं। यह बैक्टीरिया धीरे धीरे इन्फेक्शन का कारण बन जाते हैं। इससे हमें पेट का इन्फेक्शन और पेट संबंधी समस्याएं होने लगती हैं। मोबाइल लैपटॉप का इस्तेमाल। सुबह में उठते ही मोबाइल या लैपटॉप की ओर खींचे चले जाते हैं। आज के समय लगभग 95% लोग ऐसे होते हैं जो उठकर सीधा मोबाइल को देखते हैं या यूँ कह ले कि उसको चेक करने बैठ जाते हैं। ऐसे में उसकी किरणों का सीधा असर हमारी आंखों पर पड़ता है। उस समय हमारी आंखें काफ़ी कमज़ोर होती है और उसी समय तेज रोशनी या उससे निकलने वाली जब आंखें पड़ती है तो वह आंखों पर गलत असर डालती है, जो हमारी आंखों को कमज़ोर कर देती है। बिस्तर से उठकर तुरंत खड़े होना। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो सुबह बिस्तर से उठकर उठ खड़े हो जाते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि सोते समय हमारा ब्लड सर्कुलेशन बिल्कुल शांत और नॉर्मल होता है।
यदि हम एकदम बिस्तर से उठते हैं तो हमें चक्कर भी आ सकते हैं, हम गिर भी सकते हैं। इसीलिए सुबह बिस्तर छोड़ने से पहले बिस्तर में ही बैठे रहना आवश्यक होता है, उसके बाद ही उठना चाहिए।